हेलो दोस्तों, मैं आपका गाइड, आपका दोस्त अमर मिश्रा। आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel study with ADP classes. पिछले क्लास में हम लोगों ने इकाई मात्रक गति इन सारे चैप्टर से जो भी प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे उन सारे प्रश्नों को हम लोग सीक्वेंस बाई कवर किए थे और समझने की कोशिश किए थे कि किस तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज का हम लोग का विषय है ध्वनि, ठीक है, साउंड। इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और समझेंगे ध्वनि क्या होता है और इनसे जो भी प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को नंबर वाइज हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। ध्वनि क्या होता है, ठीक है। ध्वनि ऊर्जा का वह रूप है जो श्रवण की संवेदना पैदा करती है। ध्वनि तरंगों के रूप में गमन करती है, ठीक है। ध्वनि किसके रूप में गमन करती है? तरंगों के रूप में। ध्वनि वस्तुओं से उत्पन्न होती है, ठीक है, सॉरी, ध्वनि कंपायमान वस्तुओं से उत्पन्न होती है, ठीक है। पदार्थ जिसमें होकर ध्वनि गमन करती है माध्यम कहलाती है। दूसरा पॉइंट है ध्वनि तरंगे। ध्वनि तरंगे यांत्रिक तरंगे कहलाती है। ध्वनि तरंगे यांत्रिक तरंग कहलाती है क्योंकि उनके संचारण के लिए द्रव्यमान द्रव्यमानक माध्यम ठोस द्रव गैस आवश्यकता होती है, ठीक है। यानी ठोस द्रव गैस, लिक्विड सॉलिड और गैस की आवश्यकता होती है। किसके लिए? ध्वनि के लिए। आइए देखते हैं ध्वनि की चाल। ध्वनि की चाल उस माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती है जिसमें होकर वह गमन करती है। ध्वनि की चाल भिन्न भिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होती है, यानी अलग अलग माध्यम में अलग अलग मान होगा, ध्वनि की चाल होगी, ठीक है। गैसों में ध्वनि अत्यंत धीमी गति से, गैसों में क्या करेगी, ध्वनि की चाल धीमी हो जाएगी, जबकि द्रव में ध्वनि की गति और ठोस में तीव्र गति से होगी, ठीक है। यानी गैस में धीमी हो जाएगी और द्रव में तथा ठोस में तीव्र गति से इसका गति वेगन होगा, ठीक ना, गमन होगा। ध्वनि निर्वात में गमन नहीं कर सकती है, तो ध्वनि वायु की अपेक्षा स्टील में लगभग पंद्रह गुना, कितना गुना, लगभग पंद्रह गुना तीव्र गति से गमन करती है। यानी ध्वनि वायु की अपेक्षा स्टील में लगभग पंद्रह गुना तीव्र वेग से गति कर सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है ध्वनि की चाल। ध्वनि की चाल तापमान पर निर्भर करती है, यानी ध्वनि की चाल टेम्परेचर पर निर्भर करती है, डिपेंड करता है। जैसे जैसे वायु का तापमान बढ़ता है उसमें ध्वनि की चाल भी बढ़ती है। जैसे जैसे वायु का तापमान बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, ध्वनि का स्पीड भी वहाँ पर बढ़ेगी, ठीक है। अतः वायु में ध्वनि की चाल ठंडे दिनों में, ठंडे दिनों की अपेक्षा गर्म दिनों में अधिक होगी। ठंडा में ध्वनि की चाल कम हो जाएगी, जबकि गर्मी में ध्वनि की चाल अधिक हो जाएगी। क्यों होगी? क्योंकि वह डिपेंड करता है उसके तापमान पर, ठीक है।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, उसमें <clears throat> स्पष्ट यह है कि ध्वनि शुष्क वायु में धीमी गति से परंतु आर्द्र वायु में तीव्र गति से गमन करती है। यहाँ पर देखेंगे स्पष्ट कह रहा है कि ध्वनि शुष्क वायु में धीमी गति से परंतु अर्थात वायु आर्द्र वायु में तीव्र गति से गमन करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, आइए यहाँ पर कुछ सारणी दिया हुआ है, चार्ट दिया हुआ है, हम लोग देखते हैं विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल क्या होती है। ठीक है, वायु में ध्वनि की चाल 331 मीटर पर सेकेंड होगी। ठीक है, क्वेश्चन में पूछ देता है कि वायु में ध्वनि की चाल कितनी मीटर पर सेकेंड होगी। ठीक है, तो चार ऑप्शन देगा, तो यहाँ पर पढ़ेंगे 331 मीटर पर सेकेंड होगा, जबकि जीरो डिग्री पर होगा। ठीक ना, और वायु में 22 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल 344 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, 344 मीटर पर सेकेंड होगा। ठीक है, यहाँ पर हाइड्रोजन में 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल क्या होगी, तो बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। समुद्री जल में 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल 531 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। एल्युमिनियम में ध्वनि की चाल 25 डिग्री सेल्सियस पर चौंसठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। और लोहा में ध्वनि की चाल कितना हो जाएगा, उनसठ सौ पचास मीटर पर सेकेंड। और स्टील में 25 डिग्री सेल्सियस पर उनसठ सौ साठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो ये हम लोग का सारणी देखे हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं ध्वनि की आवृत्ति परिसर, फ्रिक्वेंसी देखते हैं ध्वनि की। ठीक है, ध्वनिक तरंगों को उनके आवृत्ति परिसर के आधार पर निम्न तीन भागों में विभाजित किया गया है। कितने भागों में? तीन भागों में। पहला है श्रव्य तरंग। मनुष्य में ध्वनि की श्रव्यता का परिसर लगभग 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक होता है। ठीक है, 20 हर्ट्ज से कितना होता है? बीस हजार हर्ट्ज तक होता है। मनुष्य 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति की तरंगें नहीं सुन सकता है। ठीक है, मनुष्य क्या है, बीस हजार के बीस हजार हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि नहीं सुनता है, क्योंकि यह तरंगें कान के पर्दे को संवेदित नहीं कर पाती है, सुन नहीं पाएगा आदमी। ठीक ना, बीस हजार हर्ट्ज से यानी कि नहीं सुन पाएगा। बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की तरंगों की आवृत्ति इतनी अधिक होती है कि कान के पर्दे का दोहन इतना अधिक नहीं हो पाता है कि वह तरंगों का ग्रहण कर सकते हैं। ठीक ना, नहीं कर सकता। दूसरा है अश्रव्य तरंग। ठीक है, ये बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि को अपश्रव्य ध्वनि कहते हैं। बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि को अपश्रव्य तरंग। ठीक है, इसको प्रायः कौन कौन सुन सकता है? कुत्ता सुन सकता है, जानवर सुन सकता है। इसके कहते हैं हेल, गोंड तथा हाथी अपश्रव्य ध्वनि परिसर के ध्वनि को सुन सकते हैं। ठीक ना, अपश्रव्य यानी कि बीस बीस हर्ट्ज से कम वाले आवृत्ति को कौन कौन सुनेगा? व्हेल, गोंड और हाथी तीनों ध्वनि परिसर को ध्वनि को सुन सकते हैं, ठीक है। प्रायः यह देखा गया है कि देखा गया है कि कुछ क्या कुछ जंतु भूकंप से पूर्व परेशान हो जाते हैं। वास्तव में भूकंप मुख्य प्रघाती तरंग यानी मेन शॉक वेव्स से पहले निम्न आवृत्ति की अपश्रव्य ध्वनि उत्पन्न करते हैं, जो संभवतः जंतुओं को सावधान कर देता है, ठीक है। जब भूकंप वगैरह होता है तो देखते हैं कोई जानवर होता है, पहले उन लोगों को संकेत मिल जाता है कि कहाँ पर क्या होने वाला है, तो वो सावधान हो जाते हैं या कुछ गतिविधियाँ उन लोगों में अलग से दिखने लगती है, ठीक है। तो वो अवश्रव्य ध्वनि के कारण होता है, ठीक ना। तीसरा है पराश्रव्य तरंगे, अल्ट्रासोनिक वेव, बीस हजार हर्ट्ज से या बीस के हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की ध्वनि को पराश्रव्य ध्वनि या पराध्वनि कहते हैं। जैसे डॉल्फिन, चमगादड़ जैसे जंतु पराश्रव्य ध्वनि उत्पन्न करते हैं, ठीक ना। पराध्वनि के अनुप्रयोग, ठीक ना, पराध्वनि के अनुप्रयोग। पराध्वनि उच्च आवृत्ति की तरंगे है, ठीक है। पराध्वनि उच्च आवृत्ति यानी उसका फ्रिक्वेंसी क्या होता है, हाई होता है। यह अवरोधों की उपस्थिति में भी एक निश्चित पथ पर गमन करती है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है इसमें, दूसरा पॉइंट है उद्योगों तथा चिकित्सा। उद-, दूसरा पॉइंट दिया है उद्योगों तथा चिकित्सा के क्षेत्र में पराध्वनियों का व्यापक उपयोग किया जाता है। अब देखते हैं किसका प्रयोग किया जाता है। उद्योगों तथा चिकित्सा में, उद्योगों तथा चिकित्सा के क्षेत्र में पराध्वनि का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, ठीक है, उद्योग और चिकित्सा में। तीसरा है पराध्वनि को हृदय के विभिन्न भागों से परिवर्तित कराकर हृदय का प्रतिबिंब बनाया जाता है। इस तकनीक को इकोकार्डियोग्राफी ईसीजी का प्रयोग किया जाता है। हार्ट के जो कि जांच वगैरह में ईसीजी का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? किसका प्रयोग किया जाता है? पराध्वनि तरंगे का प्रयोग किया जाता है, ईसीजी यानी इकोकार्डियोग्राफी में किया जाता है। तीसरा पॉइंट है इसमें, तीसरा पॉइंट क्या है? पराध्वनि। पराध्वनि का उपयोग गुर्दे की छोटी पथरी को बारीक कणों में तोड़ने के लिए भी किया जाता है। यह कण बाद में मूत्र के साथ बाहर निकल जाते हैं। जब पेट में पथरी वगैरह हो जाता है, स्टोन हो जाता है, तो डॉक्टर लोग दवा के माध्यम से उसको गलाने की कोशिश करते हैं, ठीक ना। अगर नहीं गलता है तो ऑपरेशन किया जाता है, तो वही मूत्र के मार्ग से बाहर निकल जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट है सोनार।
सोनार, सोनार यानी साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, इसका फुल फॉर्म होता है सोनार। यह एक ऐसी युक्ति है जिसमें जल में स्थित पिंडों की दूरी, दिशा तथा चाल मापने के लिए पराध्वनि तरंगों का उपयोग किया जाता है। सोनार से उपयोग किया जाता है जल के अंदर क्या उसका दूरी, दिशा, चाल मापने में पराध्वनि का प्रयोग किया जाता है। मात्रक डेसिबल यानी डेसिबल ध्वनि के स्तर का मात्रक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 45 डेसिबल बल तक के ध्वनि को कर्णप्रिय एवं मानवीय स्वास्थ्य के लिए सर्वाधिक सुरक्षित माना है। 45 डेसिबल से उच्च होगा तो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होगा और ऐसे 45 डेसिबल, डेसिबल के ध्वनि हम लोग आसानी से सुन सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए प्रतिध्वनि। प्रतिध्वनि क्या है? किसी परावर्तक वस्तु जैसे किसी इमारत अथवा किसी पहाड़ के निकट जोर से चिल्लाने या ताली बजाने पर कुछ समय पश्चात वही ध्वनि फिर से सुनाई देते हैं। जब भी हम लोग नदी के पास या पहाड़ के पास चिल्लाते हैं या ताली बजाते हैं या सीटी मारते हैं तो कुछ समय बाद उधर से एक वैसा ही आवाज़ परावर्तित होती है, ठीक ना, हमारे कानों पर सुनाई देते हैं। पुनः सुनाई देने वाली इस ध्वनि को हम लोग प्रतिध्वनि कहते हैं, प्रतिध्वनि कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, हमारे मस्तिष्क के ध्वनि की संवेदना लगभग 0.1 सेकेंड तक बनी रहती है। अतः स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि तथा परावर्तित ध्वनि के बीच कम से कम one point, sorry, zero point one second का समय अंतराल आवश्यक होना चाहिए, यानी इतना समय के अंतराल पर हम लोग सुन सकते हैं। आइए इनसे जो भी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, उन सारे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं इनका आंसर सत्य होता है या असत्य है। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है, फर्स्ट जल, सेकंड इस्पात और थर्ड नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल को आरोही क्रम में सजाए, ठीक है। तो आरोही क्रम में यानी सबसे ज़्यादा हो जाएगा पहला नाइट्रोजन, सेकंड हो जाएगा जल और उसके बाद इस्पात, यानी सबसे कम हो जाएगा ध्वनि की चाल नाइट्रोजन में, उसके बाद हो जाएगा किसमें, जल में, और सबसे अधिक होता है इस्पात में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग का बी जो कि सत्य आंसर हो जाएगा, एक का बी। आइए इसका व्याख्या पढ़ते हैं। ध्वनि की गति भिन्न भिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होती है, ठीक है। ठोसों में ध्वनि की गति सर्वाधिक जबकि गैस में न्यूनतम होती है। सामान्य ताप व दाब पर वायु में ध्वनि के वेग 331 मीटर पर सेकंड होता है। ध्वनि का वेग माध्यम में, सॉरी, माध्यम के घनत्व पर निर्भर करता है। जिस माध्यम का घनत्व अधिक होगा उसकी ध्वनि की चाल भी अधिक होगी। दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है ध्वनि का वेग अधिकतम होता है, तो अधिकतम कहाँ पर होता है, धातु में होता है, इस्पात में यानी धातु में होता है, ध्वनि का वेग अधिकतम होता है। और सबसे कम किसमें हो जाएगा, सबसे कम हो जाएगा आपका गैस में, ठीक है।
तीसरा है ध्वनि का वेग अधिकतम होता है, तो इस्पात में ध्वनि का वेग क्या हो जाएगा, अधिकतम मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी दिया है, यह सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन होता है, सबसे तीव्र प्रगमन ठोस में होता है, ठीक ना, ठोस में ध्वनि की तीव्रता सबसे अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है यदि वी ए, वी डब्ल्यू तथा वी एस क्रमशः वायु, जल और इस्पात में ध्वनि की गति हो तो, हो तो इसका ऑप्शन चार दिया हुआ है, तो इसमें देखते हैं V A is greater than V W और V A V W is greater than V S, यानी आंसर नंबर हम लोग का क्या हो जाएगा, एक सत्य आंसर हो जाएगा, ठीक ना, तो यहाँ पर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः दे रहा है, इसमें पूछ रहा है कि लगभग 20 डिग्री सेल्सियस के तापक्रम पर किसी, किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होती है। तो हम लोग पढ़े हैं लोहा में ध्वनि की गति कितनी होती है, आइए देख लेते हैं। लोहा में ध्वनि की गति हो जाएगी आपका उनसठ और 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक ना, तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ध्वनि की गति माध्यम के घनत्व तथा प्रत्यास्थता पर निर्भर करती है। जिस माध्यम का घनत्व या प्रत्यास्थता अधिक होती है उसमें ध्वनि की गति भी अधिक होती है। 20 डिग्री सेल्सियस के तापक्रम पर लोहे में ध्वनि की गति क्या होगी, मैक्सिमम होगी, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या हम लोग सात के तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या सात पूछ रहा है ध्वनि तरंगे है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है निर्वात में चल सकती है, बी में दिया हुआ है केवल ठोस माध्यम में चल सकती है, सी में दिया हुआ है केवल गैसों में चल सकती है और डी में दिया है ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती है। तो ऑप्शन डी है, हम लोग पढ़े पिछले, हम लोग अभी पढ़े हैं तुरंत, ठोस तथा गैस में दोनों माध्यम में चल सकती है ध्वनि की चाल, ठीक ना। इसका व्याख्या पढ़ते हैं मित्रों। ध्वनि तरंगों के संचारण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि तरंगें ठोस, द्रव तथा गैस तीनों माध्यम में चल सकती है। ध्वनि तरंगों का वेग ठोसों में अधिकतम, द्रव में उससे कम तथा गैस में न्यूनतम होती है, ठीक है, बिल्कुल सत्य है। हवा में ध्वनि का वेग जीरो डिग्री सेल्सियस पर 331 मीटर पर सेकंड, बिल्कुल सही है। जल में 1400 मीटर पर सेकंड और लोहा में 5000 मीटर पर सेकंड ध्वनि की चाल होगी, सही है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछ रहा है इसमें, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कर रहा है कि वायु में ध्वनि की तरंग होती है। वायु में ध्वनि की तरंग कैसी होती है, अनुदैर्ध्य तरंग होती है, बिल्कुल सत्य है। आइए इसका दिया हुआ व्याख्या हम लोग पढ़ते हैं। वायु में सॉरी ध्वनि तरंग यांत्रिकी तरंग है, सत्य है, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि उनके संचरण के लिए द्रव्यमा-, द्रव्यात्मक माध्यम जैसे ठोस, द्रव, गैस की आवश्यकता होती है। वायु या गैस में ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य होती है क्योंकि इस माध्यम के घटक तरंग की गति की दिशा अनुदिश दोलन करती है।
क्वेश्चन नंबर नौ पूछ रहा है, नीचे दिए गए विकल्पों में से किसमें ध्वनि आर पार नहीं जा सकती है? ठीक है, नहीं जा सकती है। ऑप्शन ए दिया हुआ है पानी, बी दिया हुआ है निर्वात, सी दिया हुआ है लोहा और डी दिया हुआ है वायु। तो निर्वात में ध्वनि आर पार नहीं जा सकती है। ऑप्शन नंबर हम लोग का बी बिल्कुल सत्य आंसर है। आइए इसका दिया हुआ व्याख्या पढ़ते हैं। ध्वनि के संचरण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सत्य है। निर्वात के सॉरी निर्वात में यानी वैक्यूम में माध्यम की अनुपस्थिति के कारण ध्वनि तरंगें संचार नहीं कर सकती है। ठीक है, निर्वात में ध्वनि तरंगें चल नहीं सकते, संचार नहीं कर सकती है, तो ऑप्शन संख्या क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती है, तो बिल्कुल अभी हम लोग पढ़े हैं ध्वनि तरंगें निर्वात में नहीं चल सकते हैं क्योंकि उसको चलने के लिए क्या होती है, माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि निर्वात में माध्यम की अनुपस्थिति होती है जिसके कारण वह चल नहीं सकती है। क्वेश्चन संख्या इलेवन यानी ग्यारह पूछ रहा है दोस्तों, जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह राशि जो होता है अपरिवर्तित रहती है, क्या उसका अपरिवर्तित रहता है? तो ए में दिया हुआ है आवृत्ति, बी में आयाम, सी में तरंगदैर्ध्य और डी में चाल। तो उसका जो होता है आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी होती है ये अपरिवर्तित रहता है, बाकी आयाम तरंगदैर्ध्य और चाल उसका डिफरेंस हो जाएगा। जैसे लोहा में अलग आयाम हो जाएगा, चाल हो जाएगा, पानी में अलग हो जाएगा, वैसा ही आवृत्ति नहीं बदलती है यानी फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी। ये बीपीएससी में पूछा गया प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए इसका दिया हुआ व्याख्या हम लोग पढ़ते हैं। ध्वनि एक स्थान से दूसरे स्थान तक तरंगों के रूप में गमन करती है। ध्वनि तरंगें अनुदैर्घ्य यांत्रिकी तरंग होती है, बिल्कुल सही है। जब ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो ध्वनि की चाल तथा तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, जबकि आवृत्ति उसकी नहीं बदलती है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह पूछ रहा है दोस्तों, म्यूजिक कंसर्ट के लिए हॉल की दीवारों को ऑप्शन ए में दिया है ध्वनि को बढ़ाना चाहिए, दूसरा है ध्वनि प्रेषित करना चाहिए, तीसरा है ध्वनि को परावर्तित करना चाहिए और चौथा है ध्वनि को अवशोषण करना चाहिए, यानी कि डी हो जाएगा आंसर ये इसका, ध्वनि का अवशोषण करना चाहिए। ठीक है, आइए देखते हैं इसका व्याख्या दिया हुआ हम लोग पढ़ते हैं। इसमें अधिकतर ठोस एवं कठोर सतह ध्वनि को परावर्तित कर देती है, जबकि कोमल या नरम सतह ध्वनि को अवशोषित कर देती है। यदि म्यूजिक कंसर्ट के निर्मित हॉल के दीवारें ध्वनि को परावर्तित करेगी तो श्रोता के प्रतिध्वनि यानी को सुनाई पड़ेगी। अतः प्रतिध्वनि को रोकने के लिए कंसर्ट हॉल की दीवारें एवं छत के नरम पदार्थ जैसे कि फाइबर ग्लास की बनानी चाहिए। ठीक है, तो आज के क्लास में हम लोग यहीं तक देखते हैं। कल से हम लोग जो भी इसमें प्रश्न बचा हुआ है उन सारे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो धन्यवाद।